अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, आप देख रहे हैं new pigeon and birds lover Rawalpindi. तो प्यारे दोस्तों, आज दो बच्चे जो hand feed करवाऊंगा, क्योंकि जैसा कि आपको पता है ये एक बच्चा बड़ा है और एक छोटा है। जो बड़ा बच्चा होता है वो फीड ज़्यादा ले लेता है और छोटा बच्चा भूखा रह जाता है, जिसकी वजह से उसकी ग्रोथ कम हो जाती है और बाज़ बच्चे मर भी जाते हैं। तो मैं आज की वीडियो में कोशिश करूँगा अपने हाथ से जिस तरह मैं दाने देता हूँ तो वो तरीक़ा भी आपको बताऊंगा और इंशाअल्लाह इससे आपको भी बड़ा फ़ायदा हासिल होगा। तो ये देखें माशाल्लाह ये दो बच्चे हैं। तो जो मैंने जो चीज़ें रखी हैं वो ये देख लें। ये मैंने एक बोतल काट के पहले से रख ली। इस तरह से आप काट लीजिएगा ताकि यहाँ आप दाना दे सकें और इसी साइज़ से आप काट लीजिएगा। और इसके एक साइड पे ये देखिए मैंने गुब्बारा लिया है और उसको काट लिया आगे से और इसको अच्छे तरीके से आप रस्सी से, रबड़ से, किसी चीज़ से भी अच्छी तरह से आप बांध लें। उसके बाद आपने इसमें इस जगह पे दाना देना है, वो मैं तरीक़ा आपको बताता हूँ। और दाना जब आप भी दें तो कोशिश करें रात को इसको आप भिगो दें। जितना भी आप दाना भिगोना चाहें उसको भिगोने के बाद फिर उसे आप इस बोतल में डाल दें। ये देखें जिस तरह मैं डाल रहा हूँ, इसको आराम से आप डाल दें। और ये देखें ये मैंने रात को ये भिगोया था ये दाने ना, तो इस तरह आप आगे से आगे की तरफ कर लें, उंगली आप सुराख पे रख के। तो उसके बाद आप ये देखें ये बच्चे को आप दें तो इससे बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से फीड होती है। ये देख सकते हैं आप, ये दाना मुंह में जा रहा है और इसकी आप एक दो दफ़ा प्रैक्टिस करेंगे तो माशाल्लाह ये बच्चा भी अपने दूसरे कबूतर की तरह बड़ा ही हो जाएगा और इसकी ग्रोथ भी अच्छी होगी। तो ये देख सकते हैं आप, ये दाना खाने की कोशिश कर रहा है, ये दाना भी मुंह में जा रहा है। अभी कुछ दाने गिर भी रहे हैं, कोई मसला नहीं, आप इसे दोबारा उठा लें, उठा के डाल दीजिए। लेकिन फ़र्स्ट टाइम आप इनको पहले फ़ीड करवा दें। लेकिन ये देखें ये फ़ीड और ये एक तरफ से वो दाना जा रहा है मुंह में, आपको इस वीडियो में वाज़ेह नज़र भी आ रहा होगा। मैं कोशिश भी कर रहा हूँ कि आपको ज़ूम करके दिखा सकूँ। तो ये देखें ये बच्चा खा रहा है और ज़बरदस्त तरीके से खा रहा है। तो फिर आप, मैं फिर कोशिश करता हूँ आपको दिखाऊँ। ये देखें ये जो दाने हैं इसको मैंने रात को भिगो दिया था और फिर सुबह इसको मैंने पानी वगैरह निकाल दिया इसके, तो फिर ये इसको मैंने इसमें डाल दिया। तो इस इससे ये फ़ायदा होता है कि ये बच्चा जो है ये जिस तरह हम कबूतर अपने मुंह में रख के देते हैं तो वो रात को रखने से ये फ़ायदा होगा कि ये दाने दाना नरम भी हो जाएगा और इससे कबूतर के बच्चे उसे हज़म भी आसानी से कर पा लेंगे। तो ये देख लें आप, तो वीडियो में आपको वाज़ेह तौर पे नज़र भी आ रहा होगा।
अभी फिर मैं कोशिश करता हूँ, वो कबूतर का बच्चा थोड़ा दूर हो गया था, ये देखें, ये अभी मैं जूम करता हूँ और दाना ये ये देखें, ये दाना ज़बरदस्त तरीके से ये ले रहा है। तो ये पेट भर कर खाएगा। तो प्यारे दोस्तों, इस तरह आप अपने बच्चों को जो कबूतर के बच्चे हैं, उसको hand feed करा सकते हैं बआसानी तरीके से और इससे बच्चे मरेंगे भी नहीं। तो प्यारे दोस्तों, आज के लिए इतना। अपने दोस्त को इजाज़त।